Hey guys, my name is Naman and welcome back to our channel. तो गाइस आज के टाइम पे अंडर 500 रुपीस हमें काफी कमाल के earphones देखने को मिल रहा है। जैसे जैसे ब्रांड जो है हेडफोन जैक को निकालते जा रहा है, वैसे वैसे और भी अच्छे earphones मार्केट में आते जा रहे हैं। तो आप लोग मुझे कमेंट में जरूर बताना कि आपको क्या लगता है हेडफोन जैक को निकालना चाहिए या फिर से जो है लेकर आना चाहिए। आप लोगों के जो भी थॉट है मुझे कॉमेंट में जरूर बताना। तो गाइस यहाँ पे हाल फिलहाल में रियलमी ने भी अपने बड्स क्लासिक को लॉन्च किया है सेम प्राइस में, और वहीं पे शाओमी के ही मी बेसिक करके earphones आते हैं, वो भी काफी अच्छे earphones हैं। लेकिन redmi ने यहाँ पे अपने पहले वायर earphones को लॉन्च कर दिया है, वो भी फोर हंड्रेड रुपीज में। और मैं आपको बताऊं कि भाई बहुत ही अच्छे पावर पैक फीचर्स के साथ में ये आता है और जो रिव्यू होने वाला है वो काफी डिटेल में होने वाला है, तो प्लीज अच्छे से पूरा देख लेना बिना स्किप किए। सबसे पहले मैं आज जो है बिल्ड क्वालिटी design की बात नहीं करूंगा, मैं आज स्टार्ट करने वाला हूं ऑडियो और sound quality के बारे में। तो गाइस इन earphones में आपको टेन एम एम के डायनेमिक ड्राइवर देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आपको हाई रेस का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जिसके कारण आपको काफी अच्छी फ्रिक्वेंसी वगैरह मिल जाती है। इस प्राइस रेंज में हाई रेस आपको मिल रहा है, डायनेमिक ड्राइवर भी अच्छे मिल रहे हैं, ये दोनों का कॉम्बिनेशन काफी अच्छा है। लेकिन टेक्नोलॉजी वगैरह जो है काफी सारी ब्रांड्स भर भर के दे देती है और बता भी देती है, लेकिन जो मैटर करता है वो है भाई पर्सनल एक्सपीरियंस, जो मैं आप लोगों के साथ अभी शेयर करने वाला हूं। जब मैंने फर्स्ट टाइम इनको यूज किया था तभी समझ गया था कि भाई इसका साउंड किस टाइप का है। तो गाइस जिन लोगों को बहुत ज्यादा पंची बेस पसंद है और अंडर 500 रुपीज अगर आप बहुत अच्छे पंची बेस वाले earphones लेना चाहते हो तो इन earphones को आप जो है बिना कुछ सोचे समझे ले सकते हो, क्योंकि इसमें आपको काफी अच्छे बेस देखने को मिल जाते हैं। सॉफ्ट सॉन्ग या फिर इंस्ट्रूमेंटल टाइप के जो सॉन्ग्स होते हैं उनमें एक प्रॉब्लम ये होगी कि क्या इंस्ट्रूमेंट बज रहा है वो चीज जो है क्लियरली इसमें इतने अच्छे से सुनाई नहीं देगी just because of high bass. तो ये चीज आपको ध्यान में रख लेनी है। तो जिन लोगों को बेस काफी पसंद है उनको ये earphones जो है काफी अच्छा एक्सपीरियंस दे देंगे। ये तो बात हो गई ऑडियो की। अब बात करते हैं कि वीडियो के टाइम पे कैसा ऑडियो प्रोड्यूस होता है। तो मैंने यहाँ पे Videos देखी है यूट्यूब पे, नेटफ्लिक्स पे, अमेजॉन प्राइम, सब कुछ जो है चेक कर लिया है। और ऑनेस्टली बताऊं ना तो वही प्रॉब्लम मुझे फेस हुई है। लाइक जब भी आप कोई भी वीडियो में जो है डायलॉग डिलीवरी वगैरह हो रही है तो अगर प्लेन भी चल रहा है ना तब भी आपको उसकी आवाज में बेस टाइप को सुनाई देगा। मुझे ऐसी कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई है, लेकिन ये चीज आपको बतानी जरूरी बन जाती है। तो ट्रिबल के मामले में ये जो है मुझे थोड़ा सा लो लगा है, लेकिन बेस इसमें आपको काफी अच्छे मिल जाते हैं। वहीं इसमें लाउडनेस भी काफी अच्छी मिल जाती है। हंड्रेड परसेंट पे जब आप म्यूजिक सुनोगे तो आपको बाहर का कुछ भी सुनाई नहीं देगा। तो ओवरऑल म्यूजिक के मामले में मुझे ये काफी अच्छे लगे। अब अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी और design की बात करूं गाइस, तो इसके वायर की क्वालिटी आपको शाओमी के ही मी बेसिक की तरह ही देखने को मिल जाती है, यानी कि सिलिकॉन रबर के साथ में इसकी वायर क्वालिटी मिल जाती है। आपको कोई ब्रेडेड वायर इसमें देखने को नहीं मिलता है। अब सिलिकॉन रबर में जो है आपको डिसएडवांटेज और एडवांटेज दोनों ही मिल जाते हैं। एडवांटेज की बात करूं गाइस तो यहाँ पे ये जो है काफी फ्लेक्सिबल होते हैं। इनको अगर आप फोल्ड करके अपने बैक पॉकेट वगैरह में कहीं पे भी डालते हो तो आराम से ये बैठ जाते हैं। ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती कि थोड़ा सा हार्ड सा फील हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। तो ये एक एडवांटेज होता है।
डिसएडवांटेज की बात करूँ गाइस तो इस टाइप के वायर जो होते हैं ना वो टैंगल फ्री नहीं होते हैं, लेकिन मैं शिकायत बिल्कुल भी नहीं करूंगा क्योंकि इस प्राइस रेंज में जो है ये आपको ब्रेडेड वायर नहीं दे सकते हैं। ऑब्वियसली ब्रेडेड वायर के लिए आपको थोड़े और खर्च करने पड़ेंगे। जैसे कि मेरे पास जो है Xiaomi के ही मी डुअल ड्राइवर मिल जाते हैं, वो ब्रेडेड वायर के साथ में आता है, लेकिन उसका प्राइस जो है हाई कॉस्ट है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि इस प्राइस रेंज में आपको जो है इसी टाइप के वायर्स देखने को मिल जाएंगे। अब इन earphones के अगर कनेक्टर की बात करूँ गाइस तो यहाँ पे Xiaomi ने बहुत ही अच्छा काम किया है। यहाँ पे आपको एल शेप वाला कनेक्टर मिल जाता है जो 90 डिग्री में जो है टिल्ट हो जाता है, वहीं पे गोल्ड प्लेटेड है, तो ये चीज काफी अच्छी है। ये चीज जो है मैंने Realme के बड्स क्लासिक में मिस की है। तो इस टाइप के design के कारण ये होता है कि भाई अगर आप पॉकेट में डाल रहे हो तो लाइफ जो है earphones की काफी ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि ये जो है काफी अच्छे तरीके से अपने हिसाब से जो है शेप ले लेते हैं। तो ये चीज मुझे काफी अच्छी इनमें लगी है। वहीं ये earphones वाई शेप्ड वायर के साथ में मिल जाता है, तो आपको काफी अच्छी प्रोटेक्शन यहाँ पे भी मिल जाती है। अब बात कर लेते हैं इनके ईयरबड्स की या कह लो इनके ड्राइवर्स की। तो यहाँ पे आपको मेटेलिक design देखने को मिल जाती है। तो अगर आप Realme Buds Classic को लेने का सोच रहे हो तो एक चीज आपको ध्यान में रखनी है कि वहां पे आपको प्लास्टिक के ईयरबड्स मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको सॉलिड मेटल मिल जाते हैं। तो भाई काफी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है, लेकिन एक जो चीज होती है वो कई सारे लोगों को प्रॉब्लम जो है क्रिएट करती है, वो ये कि भाई मेटल होने के कारण वो आपके ईयर में चुभने लगता है। क्योंकि मेरे पास जो है Xiaomi के मी डुअल ड्राइवर रखे हुए हैं, उनमें प्रॉब्लम ये कि मेटल की क्वालिटी एक काफी सॉलिड है, लेकिन वो एजी सा जो है आपको लुक दे देता है, जिसका कारण आपके ईयर्स में थोड़े टाइम बाद पेन होने लगता है। लेकिन ऐसी कोई प्रॉब्लम आपको इन earphones में देखने को नहीं मिलेगी। वो इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इसको अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आपको कोई एज देखने को नहीं मिलती है। Xiaomi ने यहाँ पे काफी अच्छा काम किया है, थोड़ा सा जो है इसका बॉर्डर रेडियस जो है वो बढ़ा दिया है, आपको बिल्कुल राउंडी सा जो है एज इसमें देखने को मिल जाता है। तो ये एक चीज काफी अच्छी जो है इसमें की है। इन earphones को अगर आप अपने ईयर में लगा के रखते हो और इसको जो है काफी लंबे टाइम तक पहन के रख सकते हो। उसका रीजन ये है कि भाई इनमें जो है आपको कोई भी इतना हैवी वेट देखने को नहीं मिलता है। टेन एम एम का इसमें डायनेमिक ड्राइवर लगा हुआ है, लेकिन फिर भी इसका वेट मुझे जो है ओवरऑल काफी लाइट लगा है, तो लॉन्ग टर्म के लिए इसको आप पहन के रख सकते हो। वहीं इनमें आपको एक्स्ट्रा पेयर ऑफ ईयरबड्स भी मिल जाते हैं, तो आप अपने ईयर के होल के हिसाब से जो है एडजस्ट कर सकते हो। वैसे मुझे मीडियम साइज जो है काफी अच्छे से कंफर्टेबल आ रहा है। वहीं अगर मैं कंट्रोलिंग की बात करूं तो यहाँ पे आपको सिंगल बटन मिल जाता है। इस बटन के थ्रू आप अलग अलग एक्शन परफॉर्म कर सकते हो। अगर प्ले पॉज करना है तो सिंगल टैप करना पड़ेगा, अगर आप सॉन्ग को स्किप करना चाहते हो तो डबल टैप करना पड़ेगा। वहीं अगर आप लॉन्ग प्रेस करते हो तो आप अपने वॉइस असिस्टेंट को भी जो है इनेबल कर सकते हो।
तो अब बात कर लेते हैं इसके Mic quality के बारे में। तो अभी आप जो ये साउंड सुन रहे हो वो डायरेक्टली इन्हीं earphones के माइक के थ्रू सुन रहे हो। मैंने अपने दूसरे नंबर पे कॉल कर दिया है और वहां पे कॉल रिकॉर्डिंग ऑप्शन इनेबल कर दिया है ताकि मैं आप लोगों को बता सकूं कि आपकी आवाज रिसीवर एंड में कैसी जाएगी। तो आप लोग मुझे कमेंट बताना कि आपको आवाज जो है कैसी लग रही है इसके Mic quality की। अब मैं अगर अपना ओपिनियन दूं तो यहाँ पे माइक प्लेसमेंट काफी अच्छी जगह पे किया है, क्योंकि Realme में काफी नीचे माइक मिल जाता है, जिस कारण इतनी अच्छे से जो है आवाज नहीं जाती है। लेकिन यहाँ पे माउथ के जो है काफी पास में जो है माइक लगा हुआ है, ये काफी अच्छी चीज है। लेकिन माइक में जो है इतनी कोई ज्यादा बाहर की आवाज जो है ये कैच नहीं करता है, ये चीज मैं आप लोगों को
बताना चाहता हूं। तो गाइज ओवरऑल मुझे Mic quality इसकी काफी पसंद आई है। तो अब लास्ट बट नॉट लीस्ट की गेमिंग परफॉर्मेंस इसकी कैसी है।
ऑब्वियसली पबजी तो है नहीं है, बैन पड़ा हुआ है, लेकिन अनबैन काफी जल्दी हो जाएगा। लेकिन इसको मैंने कॉल ऑफ ड्यूटी के टाइम पे यूज कर रखा है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि भाई गेम खेलते टाइम पे मुझे काफी अच्छा एक्सपीरियंस मिला है, क्योंकि सील पैक्ड ये earphones है, काफी अच्छे तरीके से पैक हो जाते हैं। रियलमी में जो है आप गेमिंग को जो है एंजॉय नहीं कर पाओगे जस्ट बिकॉज कि वो हाफ इन ईयर वाले design के साथ में आते हैं। तो ओवरऑल गेमिंग के टाइम पे भी मुझे काफी अच्छा एक्सपीरियंस फील हुआ है। तो गाइस अगर मैं अपना फाइनल वर्डिक्ट दे दूं तो अंडर 400 रुपीज में ये earphones काफी अच्छे फीचर्स आपको दे रहा है, sound quality भी काफी बढ़िया है। ओवरऑल चीजें जो है मैंने आप लोगों को कवर करके बता दी है। Realme Buds Classic के साथ में इसका मैं कंपैरिजन काफी जल्दी लेकर आ जाऊंगा, क्योंकि मैं ऑलमोस्ट जो है यूज कर चुका हूं, मुझे पता पड़ गया है। लेकिन एक सेपरेट वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि उस ईयरफोन के भी अपने कुछ जो है एडवांटेज है या फिर कह लो प्रोज है, जो मैं आप लोगों को एक सेपरेट वीडियो बना के जरूर बता दूंगा। तो गाइस इस वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो गाइस प्लीज इस वीडियो पे जो है 600 लाइक तक लेकर जरूर जाना। लाइक का टारगेट है, लास्ट में दे रहा हूं वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसको प्रेस कर देना। I know आप लोगों को पूरा कर दोगे। और अगर आप लोग चैनल पे नए हो गाइस तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी डिटेल Videos मैं लेकर आता रहता हूं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and peace.